Leaked footage.
F पैंतीस फाइटर क्रैश की लीक हुई फुटेज टीम चीन के लिए खेलने वाले अमेरिकी और चीन एक महाकाव्य परमाणु खतरा बन जाता है इस सप्ताह के चीन समाचारों की सुर्खियों में और भी बहुत कुछ। बिना सेंसर किए चीन में आपका स्वागत है, मैं chris chappell हूँ। यह एपिसोड सुरक्षाक द्वारा प्रायोजित है। जब भी आप ऑनलाइन हो, आपको अपनी सुरक्षा के लिए सुरक्षाक जैसे वीपीएन का उपयोग करना चाहिए। दक्षिण चीन सागर में दुर्घटनाग्रस्त हुए यूएस एफ़ पैंतीस फाइटर जेट की नई फुटेज सामने आई है। जनवरी में दक्षिण चीन सागर में नेविगेशन ऑपरेशन की स्वतंत्रता उस आपदा के साथ समाप्त हो गई, जब एक एफ़ पैंतीस फाइटर जेट नियमित उड़ान संचालन के दौरान दुर्घटनाग्रस्त हो गया। कोई मारा नहीं गया, लेकिन इसने एक बड़ी समस्या खड़ी कर दी। आज रात ग्रह पर सैन्य प्रौद्योगिकी के सबसे परिष्कृत टुकड़ों में से एक अब दक्षिण चीन सागर के तल पर और कब्रों के लिए ऊपर है। और अमेरिका और चीन के बीच यह देखने की होड़ चल रही थी कि कौन इसे पहले रिकवर कर सकता है। यह दक्षिण चीन सागर में एफ़ पैंतीस के डूबने की अपुष्ट तस्वीर है, लेकिन पेंटागन द्वारा पुष्टि किया गया यह वीडियो वास्तविक दुर्घटना को दर्शाता है। सच कहूँ तो यह चमत्कार है कि किसी की जान नहीं गई, लेकिन मलबे के लिए दौड़ अभी भी जारी है। मलबे की बात करें तो यूएस चीन ट्रेड डील, राष्ट्रपति ट्रंप ने जनवरी 2020 में सौदे पर हस्ताक्षर किए। ठीक उसी समय जब समाचार रिपोर्टों ने वुहान में एक निश्चित वायरस के प्रकोप पर ध्यान देना शुरू किया, लेकिन दो साल बाद यह पता चला कि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने वह नहीं खरीदा जो उन्होंने कहा था कि वे व्यापार समझौते के तहत करने जा रहे हैं। अंत में चीन ने अमेरिकी निर्यात का केवल 57 प्रतिशत खरीदा, जिसे उसने समझौते के तहत खरीदने के लिए प्रतिबद्ध किया था। व्यापार युद्ध से पहले अपने आयात स्तर तक पहुँचने के लिए भी पर्याप्त नहीं था। बाइडेन प्रशासन अब कह रहा है कि वे उन लक्ष्यों को याद करने के लिए चीन को जिम्मेदार ठहराएँगे। वे ये कैसे करने जा रहे हैं यह स्पष्ट नहीं है, लेकिन यूएस चैम्बर ऑफ़ कॉमर्स के अनुसार बाइडेन प्रशासन एक विकल्प के रूप में अधिक टैरिफ देख रहा है। एक अन्य विकल्प अमेरिकी सहयोगियों के साथ काम कर रहा है ताकि चीन को अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों के लिए एक समान अवसर प्रदान करने की मांग की जा सके। हाँ, ऐसा नहीं होने जा रहा है। चीनी अधिकारियों का कहना है कमी उनकी गलती नहीं है, यह महामारी की गलती है और यह कि अमेरिका को अपने सभी चीन टैरिफ को रद्द कर देना चाहिए।
हाँ, ऐसा भी नहीं होने वाला है। ऐसा लगता है कि यूएस चीन व्यापार वार्ता वास्तव में अच्छी चल रही है और ब्रेक के बाद आने पर चीन के लिए ओलंपिक में भाग लेने वाले अमेरिकियों का क्या हुआ? वापसी पर स्वागत है। बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक के बारे में कोई क्या कह सकता है? मुझे लगता है कि यह इस वीडियो द्वारा सबसे अच्छा सारांशित किया गया है। इस साल का ओलंपिक कई कारणों से उल्लेखनीय है। एक यह शानदार टी शर्ट है जिसे हम बेच रहे हैं। बीजिंग 2022 नकली बर्फ, असली नरसंहार। हमारी अनन्य not in China T shirt के साथ ओलंपिक का जश्न मनाने का समय समाप्त हो रहा है। बीजिंग ओलंपिक के उल्लेखनीय होने का एक और कारण यह है कि चीन ने टीम चीन के लिए प्रतिस्पर्धा करने के लिए विदेशी मूल के एथलीटों पर भरोसा किया है। पहले से कहीं अधिक चीन ने उन एथलीटों पर भरोसा किया है जिन्हें उन घटनाओं के लिए नागरिकता प्रदान की गई है जहां उन्होंने पहले फिगर स्केटिंग, आइस हॉकी और स्कीइंग सहित पदक जीतने के लिए संघर्ष किया था। स्पष्ट होने के लिए चीन ऐसा करने वाला एकमात्र देश नहीं है, लेकिन चीन भी दोहरी नागरिकता को मान्यता नहीं देता है। इसलिए यह थोड़ा स्पष्ट नहीं है कि चीन के लिए प्रतिस्पर्धा करने वाले अमेरिकी मूल के एथलीटों की स्थिति क्या है। क्या उन्होंने चीन के लिए प्रतिस्पर्धा करने के लिए अपनी अमेरिकी नागरिकता छोड़ दी? ये एथलीट उस सवाल से बचते हैं। बिंदु एलीन गू में मामला। सोना जीतने के लिए वह चीनी सोशल मीडिया पर एक प्रिय है। वास्तव में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के अनुशासन निरीक्षण के लिए केंद्रीय आयोग द्वारा उनका साक्षात्कार लिया गया था। हाँ, जिस संगठन शी जिनपिंग ने भ्रष्टाचार के लिए अपने राजनीतिक शत्रुओं का पीछा किया है, वे अब एथलीटों का साक्षात्कार कर रहे हैं। जाहिरा तौर पर इंटरव्यू में गु ने चीन को अपनी मातृभूमि कहा। सारी ट्रेनिंग लेने के बाद भी वह अमेरिका में सोना कमाती थी। अब गु चीन और अमेरिका दोनों में एक बहुत ही विशेषाधिकार प्राप्त जीवन जीता है। उनकी मां एक चीनी सरकारी अधिकारी की बेटी है। वह एक उद्यम पूंजीपति भी थी जिसका उद्देश्य अमेरिका और चीन को जोड़ना था। 2019 में वापस चीन के लिए प्रतिस्पर्धा करने का फैसला करने से ठीक पहले एलिन गु चीनी नेता शी जिनपिंग के बगल में खड़े एक कार्यक्रम में दिखाई दी। गु को चीन में मॉडलिंग और प्रायोजन के बहुत सारे अवसर भी मिले हैं, इसलिए इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि गु विदेशी मीडिया से अपनी नागरिकता की स्थिति के बारे में सभी सवालों से बचते रहे हैं। अगर वह अपनी अमेरिकी नागरिकता छोड़ना स्वीकार करती है तो इससे अमेरिका में एक प्रतिक्रिया पैदा होती है, लेकिन अगर चीनी शासन ने उसके लिए एक विशेष अपवाद बनाया है तो यह चीन में एक प्रतिक्रिया पैदा करता है। मुझे वास्तव में उसके लिए बुरा लग रहा है। वह संयुक्त राज्य अमेरिका से मुंह मोड़ने और नरसंहार के दोषी क्रूर कम्युनिस्ट शासन के लिए स्वर्ण जीतने के लिए इतिहास में नीचे चली जाएगी। बहुत सारे नरसंहार।
वह केवल 18 वर्ष की है और ऐसा लगता है कि यह बहुत कुछ उसकी टाइगर मॉम के प्रभाव के कारण हुआ था। गु इसे कुछ वर्षों में अलग तरह से देख सकता है। मुझे अमेरिका में जन्मे एक अन्य एथलीट के लिए भी बुरा लगता है, जिसने चीन के लिए प्रतिस्पर्धा की थी। स्केटर जूई उसे खेलों के दौरान उतनी सफलता नहीं मिली जितनी दो बार गिरकर ज़ाहिर तौर पर वह परेशान थी। लेकिन यह केवल खराब हो गया। जहाँ एलीन गु चीनी सोशल मीडिया की प्रिय है, वहीं जूई एक पारिया है। राष्ट्रवादियों ने मंदारिन में उनके प्रवाह की कमी का अपमान किया और ओलंपिक प्रतियोगिता के लिए उनकी उपयुक्तता पर सवाल उठाया। इस बिंदु पर कि चीन के इंटरनेट सेंसर ने कदम रखा। तथ्य यह है कि चीनी सेंसर ने कदम रखा यह दर्शाता है कि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के लिए यह कितनी समस्या है। एक तरफ़ उनके पास पर्याप्त स्वर्ण पदक जीतने वाले एथलीट नहीं है, इसलिए उन्हें खोजने के लिए विदेश जाना पड़ता है। जैसा कि मैंने कहा, यह वास्तव में कुछ ऐसा है जो लगभग हर देश एक हद तक करता है, लेकिन यह चीन के लिए अपेक्षाकृत नया है क्योंकि चीनी लोगों को कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा बेहद राष्ट्रवादी और बाहरी लोगों के प्रति नकारात्मक होने के लिए प्रशिक्षित किया गया है। एक मानव विज्ञानी और चीनी खेलों के विशेषज्ञ सुसान ब्राउनेल के अनुसार, इसका कारण पहले नहीं हुआ था, काफ़ी स्पष्ट रूप से जेनोफोबिया था। और एक कारण है कि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी विदेशों में जातीय रूप से चीनी लोगों तक पहुँच रही है। औसत चीनी के लिए यह निगलने के लिए बहुत अधिक हो सकता है अगर हमारे पास पूरी तरह से गैर चीनी दिखने वाले चेहरों की एक राष्ट्रीय टीम होती, खासकर घरेलू धरती पर शीतकालीन खेलों के दौरान। इसलिए अगर वे अच्छा करते हैं तो एलीन गु की तरह वे खुश होंगे। अगर वे खराब प्रदर्शन करते हैं तो जूई की तरह भुगतान करने के लिए नरक होगा। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी भी इसे अपनी सॉफ्ट पावर बढ़ाने के तरीके के तौर पर इस्तेमाल करती है। जब एलीन गु चीन को अपनी मातृभूमि कहती है तो यह चीन को अमेरिका से बेहतर महान बनाता है और यह दुनिया भर में चीनी लोगों के साथ पार्टी के स्वामित्व वाले व्यवहार को भी सही ठहराता है। जैसा कि मैंने पहले कहा, चीनी शासन सभी जातीय चीनी लोगों के साथ वैसा ही व्यवहार करता है जैसा वे विशाल पांडा के साथ करते हैं। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वे कहाँ पैदा हुए हैं, वे चीन के हैं और उन्हें अंततः स्वदेश लौटना होगा। पंडों की बात करें तो वे भयानक हैं और कोई उन्हें पसंद भी क्यों करता है, जिसमें बिंग ड्वेन ड्वेन भी शामिल है। वह बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक शुभंकर पांडा है। वह ऐसा दिखने वाला है जैसे वह बर्फ़ में घिरा हुआ है, लेकिन वास्तव में ऐसा लगता है जैसे उसने कोविड पीपी पहना हो। वैसे भी जब उन्होंने कुछ साल पहले डेब्यू किया था तो लोग उन्हें वास्तव में पसंद नहीं करते थे, लेकिन अब वह इतने लोकप्रिय हैं कि बीजिंग पुलिस लोगों को बिंग ड्वेन ड्वेन मर्चेंट को फिर से बेचने के लिए दंडित कर रही है।
ज़ाहिर तौर पर लोग उच्च कीमतों पर फिर से बेचने के लिए मर्चेंट खरीद रहे हैं, जो कि चीनी अधिकारियों के अनुसार ठीक नहीं है। यहाँ एक चीनी नागरिक ने वर्णन किया है कि वे बिंग ड्वेन ड्वेन के बारे में कैसा महसूस करते हैं। 2019 में जब बिंग ड्वेन ड्वेन हज़ारों डिज़ाइन योजनाओं से बाहर खड़ा था तो मुझे इसके लिए कोई भावना नहीं थी। कई नेटिजन्स की तरह मुझे लगा कि यह बदसूरत और सरल दिमाग वाला दिखता है। वापसी पर स्वागत है। फिर भी एक और चीनी शहर को लॉकडाउन के तहत रखा गया है क्योंकि पूरे चीन में ओमिक्रॉन संस्करण बढ़ता है। 22 लगभग 1.4 मिलियन लोगों का शहर है और आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों में अन्य 3 मिलियन है। बेशक, ऐसा नहीं है कि ओमाइक्रोन संस्करण अधिक घातक है। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी अपनी शून्य कोविड नीति को दोगुना कर रही है। इसके बावजूद, आप जानते हैं, ओमाइक्रोन को रोकना असंभव के बगल में है, लेकिन सीसीपी लोगों को दूर रखना पसंद करती है, इसलिए यह अभी भी एक जीत है। लोगों को लॉक करने की बात हो रही है, हांगकांग। हांगकांग एक ओमाइक्रोन प्रकोप से गुजर रहा है, एक हज़ार से अधिक मामलों के साथ। यह दुनिया के कई हिस्सों के लिए बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन चीनी शासन के लिए यह अस्वीकार्य है। और अब राज्य द्वारा संचालित पीपुल्स डेली लेख लिख रहा है कि कैसे चीन की गतिशील शून्य कोविड नीति हांगकांग के लिए वैज्ञानिक पसंद है। मैंने इस सप्ताह की शुरुआत में एक एपिसोड किया था कि चीन की गतिशील शून्य कोविड नीति का क्या अर्थ है, जैसे एक स्वास्थ्य कोड जो आपके आंदोलनों को नियंत्रित करता है और इसका उपयोग चीनी कार्यकर्ताओं को दबाने के लिए कैसे किया जाता है। मैं निश्चित रूप से चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को कोविड संक्रमण को रोकने के नाम पर हांगकांग में रोल आउट करते हुए देख सकता था। शी जिनपिंग का भ्रष्टाचार विरोधी अभियान कितना सफल रहा है, इस बारे में चीनी शासन ने एक नई वृत्तचित्र तैयार किया है। इसे ज़ीरो टॉलरेंस कहते हैं और 4.4 मिलियन लोगों की जाँच की गई है। लेकिन वृत्तचित्र का अनपेक्षित परिणाम हो सकता है। इसका एक हिस्सा चीनी अधिकारियों को अपने अपराधों को स्वीकार करते हुए दिखाता है। समस्या यह है, शो के निर्माता, राज्य प्रसारक और पार्टी के भ्रष्टाचार विरोधी इस बात से अनजान या असंबद्ध लग रहे थे कि वे कम्युनिस्ट पार्टी के सबसे गंदे कपड़े धोने का प्रसारण कर रहे थे, जो कि एक पार्टी के राज्य की सत्ताधारी पार्टी के रूप में है। बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार के लिए कोई और नहीं बल्कि खुद को दोषी ठहराया जा सकता है। जैसे भ्रष्टाचार का स्तर पागल है, यह लगभग विश्वास करने जैसा लगता है। उदाहरण के लिए डॉलर थ्री लाख से भरे समुद्री भोजन के बक्से प्राप्त करना। चीनी नेटिजन्स ने यह कहते हुए प्रतिक्रिया व्यक्त की कि वृत्तचित्र रिश्वतखोरी के लिए एक गाइड की तरह था, जब तक चीनी सेंसर ने आलोचनात्मक टिप्पणियों को तुरंत हटाना शुरू नहीं किया। और अंदाज लगाइए क्या, यह वियतनामी दास श्रम का उपयोग कर रहा है।
यदि आप आश्चर्यचकित नहीं हैं, तो आप सर्बियाई सरकार से अधिक चालाक हैं, जो सभी दावों को नकारती है। शायद इसलिए कि चीन ने अकेले इस एक परियोजना में 900 मिलियन डॉलर का निवेश किया है, लेकिन और भी है। चीनी कंपनियां अब सर्बिया में एक बड़ी स्टील मिल और तांबे की खान चलाती हैं। वे रेल नेटवर्क और राजमार्ग बना रहे हैं। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के साथ काम करने के इच्छुक इन सभी लोगों के बारे में मुझे आश्चर्य है कि अगर पार्टी दास श्रम का उपयोग करने को तैयार है तो वे अंत में आपके साथ कैसा व्यवहार करेंगे। खैर, यहाँ एक संकेत है। एक अमेरिकी जनरल चेतावनी दे रहा है कि अमेरिका चीन और रूस से एक महाकाव्य परमाणु खतरे का सामना कर रहा है। उन्होंने कहा, यह पहली बार है जब हमारे पास तीन पक्षीय परमाणु सहकर्मी गतिशील है और हमारे पास इसका कोई इतिहास नहीं है। इस महाकाव्य है। चीन अपनी परमाणु क्षमता बढ़ा रहा है, जबकि रूस यूरोप में परमाणु मिसाइल तैनात करने की धमकी दे रहा है। इसलिए दुनिया में कुल मिलाकर चीजें ठीक चल रही हैं। लेकिन जब चीन और भी बड़ा परमाणु खतरा बनता जा रहा है, तो हंटर बिडेन राष्ट्रपति जो बिडेन के बेटे ने एक सैन्यबंधी चीनी कंपनी के साथ हमेशा के लिए सौदा करने की मांग की। यह हम उसके लैपटॉप से बरामद ईमेल से जानते हैं। यह हंटर बिडेन के चीन बैंक रिकॉर्ड के एक लीक संबंध के बाद करीब आता है। क्या आपको समझ में आता है कि इस कहानी में और भी बहुत कुछ है? मैं भी और मेरे सहित पूरी दुनिया ने फाइट क्लब के लिए चीनी अंत का मजाक उड़ाया। उन्होंने मूल अंत को बहाल कर दिया। चीनी संस्करण ने सरकार समर्थक संदेश के अंत को फिर से बनाया। यह सही है, फाइट क्लब में सरकार समर्थक संदेश। यह दून को एक ड्रग विरोधी फिल्म बनाने जैसा होगा। मसाले को राज्य द्वारा संचालित उद्योग द्वारा नियंत्रित किया जाना चाहिए। और यह एपिसोड सुरफशार्क द्वारा प्रायोजित है, क्योंकि अगर आप अधिकारियों या हैकर्स द्वारा लगातार निगरानी किए बिना इंटरनेट का उपयोग करना चाहते हैं, तो आपको अपनी इंटरनेट गतिविधि को वीपीएन जैसे सुरफशार्क के साथ छिपाना चाहिए। सुरफशार्क में अचूक एन्क्रिप्शन और सबसे सुरक्षित वीपीएन प्रोटोकॉल है। आईपी और डीएनएस रिसाव संरक्षण के साथ सरकार यह नहीं बता सकती है कि आप वास्तव में कहां से जुड़ रहे हैं और न ही आपका इंटरनेट सेवा प्रदाता। और आप जो ऑनलाइन करते हैं उसका लॉग न रखकर भी सुरफशार्क आपकी सुरक्षा करता है। इसलिए सुरफशार्क जैसे वीपीएन का उपयोग करना। सुरफशार्क के पास अभी एक विशेष डील चल रही है जिसमें टू साल की योजना पर 83% छूट और थ्री अतिरिक्त महीने मुफ्त शामिल हैं। सर्फशार्क कॉम अनसेंसर्ड पर जाएं और उनके सौदे को प्राप्त करने के लिए बिना सेंसर किए कोड का उपयोग करें जिसमें मुफ्त में थ्री अतिरिक्त महीने शामिल हैं। एक बार फिर मैं chris chappell हूं। चीन को बिना सेंसर किए देखने के लिए धन्यवाद।